दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि दसवीं पास करने के बाद टॉप टेन मेडिकल कौन से ऐसे कोर्स है जिन्हें आप कर सकते हैं। दोस्तों आप में से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो आगे चल के मेडिकल के फील्ड में अपना Career बनाना चाहते होंगे। दोस्तों आप दसवीं के बाद ही ऐसे कोर्सों को करना चाहते होंगे जिन्हें करके आप आगे चल के मेडिकल के फील्ड में अपना Career बना सकें। तो आज का वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में आपको टॉप टेन ऐसे मेडिकल कोर्सेज़ के बारे में बताने वाले हैं जिन्हें आप टेंथ अगर आपने पास कर लिया है तो आप इन कोर्सों को कर सकते हैं। न सिर्फ इन कोर्सों के बारे में बताने वाले हैं बल्कि इन कोर्सों के बारे में पूरी डिटेल्स में जानकारी देने वाले हैं, जैसे कि इस कोर्सों में एडमिशन कैसे मिलता है, कोर्स की ड्यूरेशन क्या होती है, फीस क्या होती है, कहाँ पे जॉब मिलेगा, सैलरी क्या मिलेगी, सारी जानकारी वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों पहला कोर्स है आपका diploma in medical laboratories technology यानी कि डी एम एल टी course. दोस्तों इस कोर्स में एडमिशन के लिए आपका टेंथ पास होना चाहिए और कम से कम चालीस से पचास परसेंट मार्क आपका टेंथ में होना चाहिए। कोर्स की ड्यूरेशन की बात करें तो दो साल का होता है। एडमिशन भी आप डायरेक्ट भी ले सकते हैं और एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी इसमें एडमिशन मिल जाता है। फीस की बात करें तो दस से पचास हज़ार रुपये इस कोर्स की फ़ीस पड़ जाती है। वहीं अगर जॉब की बात करें तो आप एक मेडिकल लैब में जॉब कर सकते हैं। इसके बाद आप एक टेक्नीशियन बन सकते हैं, आप पैथोलॉजिस्ट बन सकते हैं, आप क्लिनिकल्स बन सकते हैं, लेबोरेटरीज बन सकते हैं। इसके साथ साथ आप एक टेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं, आप मेडिकल लेबोरेटरीज जो होती हैं वहाँ पे जॉब कर सकते हैं। तो कई सारे Career ऑप्शन आपके पास इस कोर्स को करने के बाद होते हैं। इसके बाद बात करें सैलरी की तो आप दो से चार लाख रुपए प्रति ईयर कमा सकते हैं इस कोर्स को करने के बाद। हम बात कर रहे हैं आपकी स्टार्टिंग सैलरी, इससे कम या फिर ज़्यादा भी आप कमा सकते हैं, डिपेंड करता है कि आप कहाँ पे जॉब कर रहे हैं। दूसरा कोर्स है आपका diploma in radiography and technology, जिसे हम डी आई टी कोर्स के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों इस कोर्स में भी आपने टेंथ पास कर लिया है तो एडमिशन ले सकते हैं। कोर्स में एडमिशन की बात करें तो आप, आप डायरेक्ट भी और एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी एडमिशन ले सकते हैं। कोर्स जो आपका होता है वो दो साल का होता है। दोस्तों फीस की बात करें तो जो कोर्स की फ़ीस होती है वो लगभग तीस हज़ार रुपये से लेके एक लाख रुपये आपको इस कोर्स की फ़ीस पड़ जाती है। वहीं बात करें जॉब की तो आप एक बन सकते हैं रेडियोग्राफर बन सकते हैं, एक्सरे टेक्नीशियन बन सकते हैं, सीटी टेक्नीशियन बन सकते हैं, एम आर आई टेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं। इसके बाद आप एक रेडिएशन थेरेपिस्ट बन सकते हैं। तो कई सारे Career ऑप्शन भी आपके पास इस कोर्स को करने के बाद होते हैं। बात करें सैलरी की तो आप दो से चार लाख रुपए प्रति ईयर आप कमा सकते हैं इस कोर्स को करने के बाद। चौथा तीसरा जो आपका कोर्स है वो है आपका डिप्लोमा इन पैथोमिक्स टेक्नोलॉजी यानी कि डी ओ टी कोर्स होता है। इस कोर्स में भी आपने टेंथ पास कर लिया है तो आप एडमिशन ले सकते हैं। आपका डायरेक्ट एडमिशन भी होता है और एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी इसमें एडमिशन होता है। कोर्स की ड्यूरेशन की बात करें तो दो साल का कोर्स होता है। दो साल की पढ़ाई करने के बाद इस कोर्स की डिग्री आपको मिल जाती है। जॉब की बात करें तो आप फीस की बात करें कोर्स की तो जो आपकी फ़ीस होती है लगभग बीस से अस्सी हज़ार रुपये इस कोर्स की फ़ीस पड़ जाती है।
जॉब आपका होता है, इसमें आप पैथोनॉमिक्स टेक्नीशियन बन सकते हैं, आप पैथोनॉमिक असिस्टेंट बन सकते हैं, पैथोनॉमिक्स रेफरेंसेस बन सकते हैं। तो कई सारे करियर ऑप्शन इसमें भी आपके पास होते हैं। सैलरी की बात करें तो आप दो से चार लाख रुपए प्रति ईयर इस कोर्स को करने के बाद भी आप स्टार्टिंग में अर्न कर सकते हैं। चौथा जो आपका कोर्स होता है वो होता है आपका certificate course in dental assistant, जिसे हम सी डी ए के नाम से जानते हैं। दोस्तों इस कोर्स में एडमिशन के लिए भी आपका 10th पास होना चाहिए और कम से कम चालीस से पैंतालीस परसेंट मार्क आपका 12th में मांगा जाता है। कोर्स में एडमिशन बात करें तो आप आपका जो 12th के मेरिट बेस्ड पे भी होता है और एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी इसमें एडमिशन मिल जाता है। कोर्स की ड्यूरेशन की बात करें तो छः महीने से एक साल का कोर्स होता है, यानी कि छः महीने या फिर एक साल की पढ़ाई करने के बाद इस कोर्स की डिग्री आपको दे दी जाती है। बात करें कोर्स की फ़ीस की तो लगभग आपको दस से पचास हज़ार रुपये आपको इस कोर्स की फ़ीस पड़ जाती है। वहीं जॉब की बात करें तो आप एक डेंटल असिस्टेंट बन सकती हैं, डेंटल आप हाइजीनिस्ट बन सकते हैं, डेंटल नर्स बन सकते हैं, डेंटल टेक्नीशियन बन सकते हैं। तो ये सारी जॉब अपॉर्चुनिटी आपके पास होती हैं। बात करें सैलरी की तो एक से तीन लाख रुपए प्रति ईयर इस कोर्स को करने के बाद आप कमा सकते हैं स्टार्टिंग में। पांचवा जो आपका कोर्स होता है वो होता है आपका डिप्लोमा इन नर्सिंग। इस कोर्स की अगर बात करें आपके एडमिशन प्रोसेस की तो आपका 12th के बेसिस पे भी होता है और एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी आप 10th के बेसिस पे भी और आप जो भी आपका होता है एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी ले सकते हैं, यानी कि इसमें क्वालिफिकेशंस भी इसमें भी 10th मांगा जाता है। ड्यूरेशन की बात करें तो दो से तीन साल का ये कोर्स होता है, यानी कि दो से तीन साल के बाद इस कोर्स की डिग्री आपको मिल जाती है। इसके बात करें फ़ीस की तो लगभग पचास हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये इस कोर्स की फ़ीस पड़ जाती है। जॉब अपॉर्चुनिटी की बात करें तो आप एक रजिस्टर्ड नर्स बन सकते हैं, इसके बाद आप स्टाफ नर्स बन सकते हैं, नर्स एजुकेटर बन सकते हैं, नर्स एडमिनिस्ट्रेशन बन सकते हैं, इसके बाद नर्स आप प्रैक्टिशियन बन सकते हैं। तो कई सारे करियर ऑप्शन आपके पास इस कोर्स को करने के बाद भी होता है। इसके बाद बात करें सैलरी की तो इसमें आपको लगभग दो से पाँच लाख रुपए प्रति ईयर आप कमा सकते हैं इस कोर्स को करने के बाद। छठवें नंबर पर जो आपका कोर्स है वो है आपका डिप्लोमा इन फार्मेसी। दोस्तों इस कोर्स की बात करें तो आप 10th के बाद इस कोर्स को कर सकते हैं। इसमें भी आपका 10th के बाद भी एडमिशन ले सकते हैं और एंट्रेंस एग्जाम को क्लियर करके भी एडमिशन मिल जाता है। बात करें ड्यूरेशन की तो दो साल का कोर्स होता है। दो साल की पढ़ाई करने के बाद कोर्स की डिग्री आपको मिल जाती है। फीस की बात करें तो लगभग पचास हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये आपको इस कोर्स की फ़ीस पड़ जाती है। जॉब की बात करें तो आप एक फार्मिस्ट बन सकते हैं, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव बन सकते हैं, आप क्वालिटी कंट्रोल बन सकते हैं, कंट्रोलर असिस्टेंट बन सकते हैं, ड्रग इंस्पेक्टर बन सकते हैं, ड्रग रेगुलेटर ऑफिसर बन सकते हैं। तो ये सारे करियर ऑप्शन आपके पास होते हैं। जो सैलरी की बात करें तो दो से पाँच लाख रुपए इस कोर्स को करने के बाद भी प्रति ईयर आप कमा सकते हैं। सातवां जो आपका कोर्स होता है वो होता है आपका डिप्लोमा इन फिजियोथेरेपिस्ट। बात करें इसमें तो आपका 10th के बाद इसमें एडमिशन आप ले सकते हैं और कुछ एंट्रेंस एग्जाम को भी क्लियर करना होता है, कई सारे में डायरेक्ट एडमिशन भी हो जाता है। कोर्स की ड्यूरेशन की बात करें तो दो साल का कोर्स होता है। दो साल पढ़ाई करने के बाद इस कोर्स की डिग्री आपको मिल जाती है। फीस की बात करें तो आपको लगभग पचास हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपए इसमें भी आपको फीस देनी पड़ जाती है। बात करें जॉब की तो आप एक फिजियोथेरेपिस्ट बन सकते हैं, आप रिहेबिलिटेशन स्पेशलिस्ट बन सकते हैं, आप स्पोर्ट्स फिजियोथेरेपिस्ट बन सकते हैं, आप पैडनिक्स आप फिजियोथेरेपिस्ट बन सकते हैं, आप न्यूरोलॉजिकल फिजियोथेरेपिस्ट बन सकते हैं। तो फिजियोथेरेपिस्ट से रिलेटेड जो भी जॉब होते हैं आप कर सकते हैं इस कोर्स को करने के बाद। सैलरी की बात करें तो दो से पाँच लाख रुपए आप इस कोर्स को करने के बाद भी स्टार्टिंग में अर्न कर सकते हैं सैलरी। बात करें आठवां जो कोर्स होता है वो होता है आपका diploma in medical imaging technology. बात करें इसमें तो आपका 10th पास होना चाहिए और इसमें भी आपका डायरेक्ट एडमिशन भी हो जाता है और एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी इसमें एडमिशन ले सकते हैं। ड्यूरेशन की बात करें तो आपका दो साल का कोर्स होता है जिसकी फ़ीस लगभग आपको पचास हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये पड़ जाती है। जॉब की बात करें तो आप एक रेडियोग्राफर बन सकते हैं, रेडियोलॉजी टेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं, मेडिकल इमेजिंग टेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं, इमेजिंग स्पेशलिस्ट बन सकते हैं। तो ये सारी जॉब अपॉर्चुनिटी आपके पास होती है। कोर्स के बाद आपकी सैलरी की बात करें तो दो से पाँच लाख रुपए प्रति ईयर भी इस कोर्स को करने के बाद भी आप अर्न कर सकती हैं। नवा कोर्स होता है आपका diploma in operation therapy technology. बात करें इसमें तो, तो आप 10th के बाद एडमिशन ले सकते हैं, डायरेक्ट एडमिशन, और आपका जो होता है आपके एंट्रेंस एग्जाम के थ्रू भी इसमें एडमिशन होता है। ड्यूरेशन की बात करें तो दो साल का कोर्स होता है, यानी कि दो साल की जो आपकी फ़ीस पड़ जाती है कॉलेज की वो लगभग पचास हज़ार रुपये से लेकर दो लाख रुपये इस कोर्स में भी आपको देना पड़ जाता है। बात करें जॉब की तो आप एक ऑपरेशन थेरेपी टेक्नीशियन बन सकते हैं, इसके बाद आप एनेस्थीसिया टेक्नोलॉजिस्ट बन सकते हैं, आप सर्जिकल टेक्नीशियन बन सकते हैं। तो ये सारे जॉब अपॉर्चुनिटी आपके पास होती हैं। और आपका दसवें नंबर पे और आखिरी नंबर पे जो आपका कोर्स है वो है आपका diploma in medical record technology. दोस्तों इसमें बात करें तो आपका 10th पास होना चाहिए, यानी कि 10th के बाद इसमें एडमिशन मिल जाता है। ड्यूरेशन की बात करें तो कोर्स आपका दो साल का होता है। फीस जो होती है लगभग बीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये आपकी कोर्स की फ़ीस पड़ जाती है। जॉब की बात करें तो आप एक मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन बन सकते हैं, मेडिकल बिल्डिंग स्पेशलिस्ट बन सकते हैं, आप हेल्थ इन टर्निजेशन मैनेजमेंट बन सकते हैं, इसके साथ साथ आप एक टेक्नीशियन बन सकते हैं। तो कई सारे करियर ऑप्शन आपके पास होते हैं इस कोर्स को भी करने के बाद। सैलरी की बात करें तो आप दो से चार लाख रुपए प्रति ईयर इस कोर्स को करने के बाद भी अर्न कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा कोर्स है आपके पास। ये टॉप टेन ऐसे कोर्सेज हैं जिन्हें आप 10th के बाद कर सकते हैं और मेडिकल के फील्ड में अपना करियर बना सकते हैं। I hope ये आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। ऐसे ही जानकारी के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।